दिल्ली की जिस आबकारी नीति या शराब नीति में भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे हैं, आम आदमी पार्टी के बड़े-बड़े नेता जेल जा रहे हैं, वो शराब नीति क्यों बनाई गई, कैसे बनाई गई और क्या ये नीति थी, क्या ये आरोप हैं, इसकी एबीसीडी जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले समझिए कि ये नई शराब नीति दिल्ली के अंदर क्यों बनाई गई थी। बताया यह गया कि दिल्ली सरकार को अपना राजस्व बढ़ाना था, क्योंकि बहुत सारी अलग-अलग योजनाएं दिल्ली सरकार ने लॉन्च की हुई थी और आगे और लॉन्च करने की तैयारी थी, तो कोशिश थी कि राजस्व बढ़ाया जाए। तो राजस्व बढ़ाने का जो तरीका है वो क्या है? सबसे ज़्यादा जो राजस्व आता है दिल्ली में वो आता है जीएसटी से, लेकिन जीएसटी को आप छेड़ नहीं सकते क्योंकि जीएसटी पूरे देश में जो सभी राज्य हैं उनका एक ही होता है, तो उसमें दिल्ली सरकार कुछ नहीं कर सकती थी। उसके अलावा बचते हैं तीन तरीके। पहला, पेट्रोल डीजल पर वैट बढ़ा सकते हैं, लेकिन अगर आप ये बढ़ाएंगे तो ये कुछ समय के लिए ही होता है और इसमें सरकार की आलोचना बहुत ज़्यादा होती है। दूसरा होता है स्टैम्प ड्यूटी, जो प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन होता है उससे सरकार कमाती है, लेकिन इससे भी कोई बहुत बड़ा अमाउंट जो है राजस्व सरकार प्राप्त नहीं कर सकती। तो तीसरा बचता है एक्साइज, यानी कि शराब पर जो एक्साइज ड्यूटी लगती है, जो वैट लगता है, उससे सरकार की अच्छी खासी कमाई होती है। तो सरकार ने फैसला किया कि आबकारी नीति को रीडिज़ाइन किया जाए, दोबारा से बनाया जाए ताकि राजस्व की प्राप्ति बढ़ाई जा सके। लक्ष्य ये था कि उस समय पर जब ये पॉलिसी लाई जा रही थी, लगभग 6000 करोड़ रुपए दिल्ली सरकार सालाना शराब बेचकर कमाया करती थी और लक्ष्य था कि लगभग साढ़े नौ हजार करोड़ नई शराब नीति से वो पा लेगी। नई शराब नीति में जो रिफॉर्म्स करेंगे उससे उसको मिल जाएगा। साथ ही ये भी बताया गया था नई शराब नीति इसलिए भी लाई गई है ताकि जो अवैध शराब दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में बिक रही थी उस पर नकेल कसी जाए और जो सरकार को एक्साइज का नुकसान होता है वो नुकसान जो है कम किया जा सके ताकि सरकार का राजस्व बढ़ाया जा सके। अब समझिए कि ये नई आबकारी नीति या नई शराब नीति थी क्या जिसे केजरीवाल सरकार लेकर आई थी। पहले दिल्ली के अंदर जो शराब का बिजनेस था वो सरकार और प्राइवेट सेक्टर दोनों मिलकर किया करते थे। लगभग साढ़े आठ सौ दिल्ली के अंदर शराब की दुकानें हुआ करती थी। चार सौ पचहत्तर सरकारी शराब की दुकान थी और तीन सौ नवासी प्राइवेट सेक्टर की दुकानें थी। लेकिन जो नई शराब नीति आई उसमें यह कहा गया कि अब दिल्ली के अंदर शराब का बिजनेस सरकार नहीं करेगी, सर, सरकार की कोई शराब की दुकान नहीं होगी और सारा का सारा बिजनेस जो है वो प्राइवेट सेक्टर के हाथों में देने का फैसला इस नीति के अंदर कर लिया गया। साथ ही इस नीति के अंदर यह भी कहा गया कि कुछ इलाके ऐसे हैं जहां शराब की एक भी दुकान नहीं है और कुछ इलाके ऐसे हैं जहां शराब की दुकानों की लाइन लगी हुई है, कुछ कुछ दूरी पर बहुत सारी दुकानें मिलती रहती हैं। इसकी वजह से होता यह है कि अवैध शराब जो होती है उसकी सेल होती है। तो ये किया गया कि अब जो है समान वितरण जो है दिल्ली के अंदर शराब की दुकानों का होगा। पहले एक प्रति दुकान के हिसाब से लाइसेंस दिया जाता था, यानी कोई एक व्यक्ति अगर अप्लाई करता है, कोई एक कंपनी अप्लाई करती है तो उसको जो है एक दुकान के हिसाब से लाइसेंस दे दिया जाता था। लेकिन नई जो नीति थी उसके अंदर पूरे जोन का लाइसेंस देने की बात थी और एक जोन के अंदर 25 से 28 दुकानें थी, यानी कि कोई भी व्यक्ति जो अप्लाई करेगा या जो अब बिजनेस करेगा वो कम से कम 25 से 28 दुकानें जो हैं एक साथ चलाने की क्षमता रखता होगा, वही व्यक्ति जो है नई शराब नीति के अंदर बिजनेस कर सकता था। अब समझिए कि कैसे लागू हुई ये नई आबकारी नीति या नई शराब नीति। 17 नवंबर 2021 को दिल्ली में नई शराब नीति लागू हो गई, लेकिन इसमें कई तरह की समस्या रही, जैसे कि एयरपोर्ट पर शराब की दुकान नहीं खुल पाई क्योंकि अथॉरिटी ने इजाज़त नहीं दी। साथ ही कुछ नॉन कन्फॉर्मिंग एरियाज भी थे, यानी कि जो लाइसेंस धारक था उसको लाइसेंस तो दे दिया गया था, एक जोन का 25 से 28 दुकानों का लाइसेंस मिलता है, लेकिन जहां पर दुकान खोलने के लिए लाइसेंस दिया गया वहां पर वो दुकानें खुल ही नहीं सकती थी, अथॉरिटीज़ उस तरह की इजाज़त दे ही नहीं सकती थी। तो इसकी वजह से हुआ ये कि ये जो नई शराब नीति थी ये ठीक तरह से लागू हो ही नहीं पाई। और हुआ ये कि पहले जहां दिल्ली में साढ़े आठ सौ दुकान हुआ करती थी शराब की, नई नीति के तहत मैक्सिमम जो नंबर गया वो लगभग छह सौ चौंसठ दुकानों का था कि छह सौ चौंसठ से ज़्यादा नई शराब की दुकान दिल्ली के अंदर खुल ही नहीं पाई। अब समझिए कि नई शराब नीति के अंदर आरोप क्या लगे। पहला आरोप ये लगा कि इसमें छोटे प्लेयर को खत्म कर दिया गया और केवल बड़े प्लेयर को ही मार्केट में रहने की इजाज़त दी गई, क्योंकि पहले जैसा कि मैंने बताया कि केवल एक दुकान कोई अगर लेना चाह रहा है शराब की तो वो अप्लाई कर सकता था, लाइसेंस उसको मिल सकता था और वो अपनी दुकान चला सकता था। लेकिन अब कोई भी जो अप्लाई करेगा उसको पूरा जोन जो है उसके लिए अप्लाई करना होगा, पूरे जोन का लाइसेंस उसको मिलता और 25 से 28 दुकान जो चला सकता है वही इसके अंदर अप्लाई कर सकता था। पहला आरोप ये लगा। दूसरा आरोप फिर इसके अंदर ये लगा कि एयरपोर्ट में एक दुकान अलॉट हो गई थी, लाइसेंस मिल गया था, लेकिन क्योंकि अथॉरिटी ने इजाज़त नहीं दी तो वो दुकान खुल नहीं पाई। तो उस आवेदक को सरकार ने उसकी 30 करोड़ रुपए की जो ईएमडी अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट जो थी वो लौटा दी। तो आरोप यह है कि जबकि कोई प्रावधान नहीं था कि लाइसेंस धारक की फीस लौटाई जाएगी, तो दिल्ली सरकार ने ये 30 करोड़ रुपए जो है उसके क्यों वापस कर दिए। तीसरा और सबसे बड़ा आरोप इसमें यह लगा, जो कि पहले पॉलिटिकली लगा और उसके बाद में जांच एजेंसियों ने लगाया, वो ये था कि जो होलसेल का लाइसेंस है, होलसेल शराब बेचने का जो लाइसेंस है, उसमें जो लाइसेंस धारक है उसका कमीशन बारह फीसदी कर दिया गया था, जो लगभग पहले चार पाँच परसेंट हुआ करता था। तो आरोप ये लगे कि बारह फीसदी ये जो कमीशन किया गया है होलसेलर का, इसमें से छः परसेंट का किकबैक या कमीशन Aam Aadmi Party ले रही है। और उसके बारे में पहले ये कहा गया कि ये जो कमीशन आया था किकबैक के, के तौर पर, ये ये पहले आम आदमी पार्टी ने ये कहा जाता कि पहले कहा जा रहा था आम आदमी पार्टी ने पंजाब में ये पैसा लगा दिया पंजाब चुनावों में, फिर कहा जाने लगा कि गोवा चुनाव में ये पैसा लगा दिया गया। लेकिन जांच एजेंसियों ने भी अपने आरोप में ये वाली बात कही है कि ये जो 12 परसेंट की बात है ये गड़बड़ है, ये कहाँ से आया है, इसकी भी पूरी जांच की बात जो है जांच एजेंसी ने की। तो ये एक बहुत बड़ा आरोप नई शराब नीति के अंदर लगा। ये मामला वैसे तो काफ़ी प्रचारित हो चुका है, इसमें आम आदमी पार्टी के बड़े नेता मनीष सिसोदिया, Sanjay Singh गिरफ्तार हो चुके हैं, लेकिन जो बात कम प्रचारित हुई है वो ये है कि दिल्ली सरकार ने दिल्ली विधानसभा में लिखित में सूचित किया कि नई आबकारी नीति से दिल्ली सरकार को छह सौ छियासी करोड़ रुपए का फायदा हुआ, यानी कि पुरानी नीति के मुकाबले नई नीति के अंदर दिल्ली सरकार को अधिक राजस्व की प्राप्ति हुई है। छह सौ छियासी करोड़ का आंकड़ा बताया कि इतना ज्यादा पैसा दिल्ली सरकार को, जबकि नई पॉलिसी पूरी तरह से लागू भी नहीं हुई थी और पूरी तरह चल भी नहीं पाई थी, तब भी छह सौ छियासी करोड़ के फायदे की बात दिल्ली सरकार ने दिल्ली विधानसभा में लिखित में सूचित की। दिल्ली से अपने कैमरा सहयोगी प्रेम सिंह के साथ मैं Sharad Sharma, NDTV India.